सिर्फ एक बटन से व्हाट्सएप। अभी अपने कितने कीबोर्ड पे कितने बटन है सर आपके?
एक बटन से। बहुत सारे हैं।
बहुत सारे हैं, लेकिन पहले के ज़माने में सिर्फ एक बटन से व्हाट्सएप होता था, मैसेज जाता था। तो आप देखेंगे सिर्फ एक बटन, मैसेज भेजना है तो मैं सेंड पे कर दूंगा। 12 साल से तो अपन व्हाट्सएप यूज़ कर रहे हैं, उसमें भी जब शुरुआत में व्हाट्सएप यूज़ करते थे तो एक मैसेज भेजते थे तो काफ़ी टाइम लगता था, बहुत इंटरनेट स्लो था।
हम्म
लेकिन क्या 100 साल पहले भी लोग व्हाट्सएप यूज़ करते थे? और सर वो इतना फास्ट होता था कि जो अपना आज का व्हाट्सएप है, मतलब इधर से मैसेज किया और उधर तुरंत रिसीव हो गया, वैसा व्हाट्सएप 100 साल पहले भी होता था।
हम्म हम्म,
तो आज आपको हम दिखाते हैं पुराने ज़माने की व्हाट्सएप मशीन। कैसा लगा सर आपको?
बहुत ही अच्छा।
यकीन हो रहा है?
यकीन तो हो रहा है, आप बोल रहे हो तो हो रहा है, वरना नहीं हो रहा है।
वरना नहीं हो रहा है। नहीं हो रहा है। तो मैं आपको इसके बारे में बता देता हूँ।
हम्म।
हमारा भारतीय डाक विभाग, पोस्ट ऑफिस, जिसमें इन मशीनों का यूज़ किया जाता था और उसको पुरानी भाषा में कहते थे टेलीग्राम मशीन।
अच्छा। हम्म
और तार तार भेजा जाता था। ये तार के माध्यम से चलती थी। यहाँ पे आप देख सकते हैं वायर को काटा गया है, तार के माध्यम से चलती थी। तो पुराने ज़माने में इसका नाम था तार, तार मशीन, टेलीग्राम यूज़ किया जाता था। इसी के साथ आप देख सकते हैं ये कलर, इस कलर को आप पहचान सकते हैं कि ये मिलिट्री में यूज़ होता था, आर्मी में यूज़ होता था और आर्मी में भी मैसेज भेजा जाता था।
हम्म
अब इसको ज़रा सा मैं आपको यूज़ करके दिखाता हूँ और साथ में भी ये भी बताना चाहूँगा कि इस सेवा की, इस व्यवस्था की अब ज़रूरत ना होने के कारण पोस्ट ऑफिस ने इसको लगभग एक साल पहले ही बंद किया है। उससे पहले तक ये चालू थी लेकिन यूज़ नहीं आती थी, इसलिए अब उसको प्रॉपरली बंद कर दिया गया है। इसमें जो भाषा थी वो एक अलग ही भाषा होती थी, सिर्फ एक बटन से व्हाट्सएप। अभी अपने कितने कीबोर्ड पे कितने बटन है सर आपके?
एक बटन से। बहुत सारे हैं।
बहुत सारे हैं, लेकिन पहले के ज़माने में सिर्फ एक बटन से व्हाट्सएप होता था, मैसेज जाता था। तो आप देखेंगे सिर्फ एक बटन। इसको डैश और डॉट प्रणाली कहते थे। यहाँ पे भी दो वायर लगेंगे, आप देखेंगे इन दोनों में दो वायर लगेंगे और मैसेज भेजा जाएगा। और फिर मैं आपको बता दूंगा ये मशीन, आप यहाँ पे देखेंगे क्या लिखा हुआ है सर, रिसीव।
रिसीव।
तो मैंने बटन रिसीव पे कर दिया, अब मैं मैसेज ले सकता हूँ। और यहाँ पे लिखा हुआ है सेंड, तो मेरे को अगर मैसेज भेजना है तो मैं सेंड पे कर दूंगा।
अच्छा।
और यहाँ पे आपको लिखा हुआ है की फॉर नंबर 48 सेट, तो ये इसका सेट का कुछ नाम हुआ होगा। तो फिर इसको अपन यूज़ करके देखते हैं कि सिर्फ एक बटन से कैसे मैसेज भेजा जाता था। ये देखिए सर, इस मैसेज से एक बटन से मैसेज भेजा जाता था, जिसकी की जो भाषा है वो एक अलग ही भाषा होती थी, डैश और डॉट लैंग्वेज, जिसके माध्यम से संदेश भेजा जाता था। इसमें अपने को पोस्ट ऑफिस जाना पड़ता था और अपन जो भी मैसेज बताते थे या लिख के देते थे वो पोस्ट ऑफिस के जो कर्मचारी है वो इस पर टाइप करते थे और जैसे अपने को बॉम्बे मैसेज भेजना है तो वहाँ के पोस्ट ऑफिस में वो मैसेज तुरंत उतर जाता था और अपने को साथ में एड्रेस देना पड़ता था। उस एड्रेस के द्वारा या टेलीफोन के माध्यम से, लैंडलाइन फ़ोन के माध्यम से उस आदमी को बताया जाता था कि आपके लिए तार आया है, संदेश आया है, टेलीग्राम आया है और उस आदमी तक वो टेलीग्राम पहुंचाया जाता था डाक विभाग के कर्मचारी द्वारा। और ये व्यवस्था, ये प्रणाली, ये फैसिलिटी इतनी महंगी थी कि इसको बहुत ही ज़रूरी काम के लिए यूज़ किया जाता था। इसके साथ एक दुखद घटना भी जुड़ी हुई है सर। ज़्यादातर ये तार मशीन है वो हमारे गांव में जहां व्यापार बहुत ज़्यादा नहीं है तो ये शोक संदेश के काम में आती थी। अब बच्चे नहीं समझ पाएंगे शोक संदेश भी, किसी की डेथ हो जाती थी फैमिली में तो तार भेजा जाता था ताकि जो रिलेटिव है वो जल्दी से जल्दी घर पहुंच सके, इसलिए यूज़ की जाती थी। और आर्मी में आर्मी के हिसाब से और व्यापारिक रूप से भी यूज़ की जाती थी। लेकिन जिस जगह पे हम रह रहे हैं वहाँ तो कोई व्यापार इतना ज़्यादा है नहीं, तो ज़्यादातर ये शोक संदेश के काम आती थी। मतलब तार आ गया तो आदमी का दिल यों का यों धड़कन है वो कुछ रुक जाती थी या स्लो हो जाती थी या धड़कनें बढ़ जाती थी कि ज़रूर कोई ना कोई अशुभ समाचार आ गया है।
रुक जाती थी।
तो आप देख सकते हैं कि आ, किसी के घर बच्चा हुआ है या किसी के घर कोई मांगलिक कार्य है तो उसका तो लेटर भी लिख के भेज सकते हैं कि हमारे इस दिन इस समय ये मांगलिक कार्यक्रम है, बच्चा हुआ है तो उसके बाद में उसका जो नामकरण किया जाता है तो उसमें अपने को कुछ टाइम मिल जाता है। लेकिन अगर किसी की डेथ हो गई तो उसकी इन्फॉर्मेशन तुरंत देकर तुरंत रिलेटिव को बुलाने के लिए ऐसी मशीनों का उपयोग किया जाता था। तो आपको ये मशीनें कैसी लगी और इसके बारे में जो डाक विभाग के कर्मचारी अपना वीडियो देख रहे हैं या कोई आर्मी के लोग अपना वीडियो देख रहे हैं, जो हमारे जवान अपना वीडियो देख रहे हैं, वो इनके बारे में और ज़्यादा जानकारी दे सकते हैं, जिससे कि दर्शकों को ज़्यादा से ज़्यादा इसके बारे में पता चले। तो कमेंट करके इस मशीन के बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी दें। बहुत बहुत धन्यवाद। और आपको ये पुरानी व्हाट्सएप प्रणाली, व्हाट्सएप टेक्निक कैसी लगी ज़रूर बताएं।